हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे मध्यप्रदेश के वीकली करंट अफेयर यानी मध्यप्रदेश साप्ताहिक करंट अफेयर के बारे में। आपको एक इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दें दोस्तों, ये आपके सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। आप भले मध्यप्रदेश के अलावा कोई और भी एग्जाम अगर देना चाहते हैं या तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी आपको ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, साथ ही मध्यप्रदेश के लिए तो है ही। दोस्तों इस वीडियो में हम 40 प्लस क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे। इसके अलावा एक और अनाउंसमेंट करनी है दोस्तों, जो मैं वीडियो के एंड में करूंगा। आप वीडियो पूरा देखें और एंड में जो अनाउंसमेंट है उसको भी बहुत गौर से सुनें, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा दोस्तों ये वीडियो हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में बनाया गया है। अगर इंग्लिश में कोई त्रुटि निकलती है तो दोस्तों माफ करना, क्योंकि ये वीडियो मैंने जो इंग्लिश ली है वह गूगल ट्रांसलेटर से ली है, इसलिए कोई गलती भी हो सकती है। तो दोस्तों इस वीडियो को आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और परिवारजन के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों बिना समय गवाए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, हाल ही में कैलाश मानसरोवर यात्रा की रोड किसके द्वारा बनाई गई है? तो दोस्तों ये रोड बीआरओ के द्वारा बनाई गई है। बीआरओ का full form border road organisation होता है। दोस्तों ये हमारे रोड ऑर्गेनाइजेशन का काम बहुत बेहतर तरीके से करता है। इसकी स्थापना 7 मई 1960 में की गई थी। इसका जो मोटो है शेरमैना सर्वम सद्यम, ये बीआरओ का मोटो है। बीआरओ का हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और इसके जो डायरेक्टर जनरल हैं वह लेफ्टिनेंट जनरल हरपाल सिंह हैं। तो आपको इतना बीआरओ के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश में सबसे ज्यादा शिशु मृत्यु दर किस राज्य में है? तो इसका सही ऑप्शन है मध्यप्रदेश में। देश में सबसे ज्यादा शिशु मृत्यु दर मध्यप्रदेश में देखी गई है। दोस्तों आपको बता दें प्रति 1000 बच्चों में से 48 की मृत्यु हो जाती है। तो ये शिशु दर सबसे ज्यादा देखी गई है मध्यप्रदेश में। दोस्तों इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन अगले वीडियो में, जिसका जो टाइटल होगा वह मध्यप्रदेश मई इवेंट्स के नाम से आएगा। दोस्तों उस वीडियो में हम मध्यप्रदेश के जितने भी इंपॉर्टेंट और छोटे-छोटे क्वेश्चन हैं उनको लेकर आते हैं, तो आपको ये वीडियो बहुत देखना है गौर से। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस क्रिकेटर को ALSA कॉर्पोरेशन का ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है? तो ये है अजिंक्य रहाणे। अजिंक्य रहाणे जो क्रिकेटर हैं इन्हें हाल ही में ALSA कॉर्पोरेशन का ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है। दोस्तों ये एक एजुकेशन ब्रांड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फायर आपके द्वार व्यवस्था किस राज्य में लागू की गई है? तो ये है दोस्तों मध्यप्रदेश। मध्यप्रदेश राज्य में फायर आपके द्वार व्यवस्था लागू की गई है। दोस्तों ये एक मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसलिए आपको याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने रविंद्रनाथ टैगोर सड़क का नाम दिया है? तो ये है इजराइल। इजराइल देश ने अपने देश में रविंद्रनाथ टैगोर सड़क का नाम दिया है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आयुष संजीवनी ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये है डॉक्टर हर्षवर्धन। डॉक्टर हर्षवर्धन जो हमारे स्वास्थ्य मंत्री हैं, इन्होंने हाल ही में आयुष संजीवनी ऐप लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएनईपी का सद्भावना राजपूत 2022 के लिए किसे चुना गया है? तो ये है दिया मिर्जा। दिया मिर्जा को पहले भी यूएनईपी का सद्भावना राजपूत नियुक्त किया गया था और दोस्तों अब इन्हें 2022 तक के लिए और यूएनईपी का सद्भावना राजपूत नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2021 तक के लिए अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संघ का अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो ये है नरेंद्र बत्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे भारतीय पैरा ओलंपिक संघ का अध्यक्ष बनाया गया है? तो ये हैं दीपा मलिक। दीपा मलिक को भारतीय पैरा ओलंपिक संघ का अध्यक्ष बनाया गया है। दोस्तों आपको बता दें, इन्होंने वर्ल्ड पैरा ओलंपिक गेम्स में रजत पदक जीता है। इसके अलावा ये जो और नाम दिख रहे होंगे, वरुण सिंह भाटी, देवेंद्र झाझरिया और नरेंद्र रणवीर, ये भी हमारे पैरा ओलंपिक खिलाड़ी ही हैं और इन्होंने कोई ना कोई मेडल जीता ही है। तो आपको दीपा मलिक के बारे में इतना जरूर याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो 11 मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाया जाता है। दोस्तों आपको बता दें, इस दिन उन्नीस सौ अंठानवे में पोखरण में परमाणु परीक्षण किया गया था, जिस कारण राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाया जाता है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस कब मनाया जाता है? तो ये नर्स दिवस 12 मई को मनाया जाता है। आपको बता दें दोस्तों, ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, आपको याद रखना है, क्योंकि आप देख रहे होंगे कोरोना का प्रचंड है इस समय और दोस्तों नर्सेज जो हैं वो सबसे अच्छा काम कर रही हैं इस समय, तो आपको इसके बारे में याद रखना है। 12 मई को अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस मनाया जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके अलावा दोस्तों इसकी जो थीम है उसके बारे में भी बता दें तो 2020 की थीम है nursing the world to health. ये दिवस फ्लोरेंस नाइटिंगेल की जयंती पर मनाया जाता है, तो आपको याद रखना है अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस 12 मई को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और मध्य एशिया का सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का खिताब किसे दिया गया है? तो केम्पेगौड़ा हवाई अड्डा जो बेंगलुरु में है, इसे भारत और मध्य एशिया का सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का खिताब दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा बताए गए आत्मनिर्भर भारत अभियान का पैकेज कितने रुपए का है? तो 20 लाख करोड़ रुपए का भारत का पैकेज है जो आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंतर्गत दिया गया है। दोस्तों आपको बता दें, कोरोना के चलते प्रधानमंत्री मोदी जी ने यह अनाउंसमेंट किया है बीस लाख करोड़ रुपए का। मैंने शायद 12 लाख बोला था, वो 20 लाख करोड़ रुपए है। दोस्तों आपको एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दें, जो भारत की जीडीपी है वह 2.719 ट्रिलियन डॉलर है, तो आपको इसके बारे में भी पूछा जा सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीबीएसई का नया प्रमुख हाल ही में किसे बनाया गया है? तो ये है मनोज मनोज आहूजा को सीबीएसई का प्रमुख बनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जीआई टैग दिया गया है तो वो कौन कौन से हैं? तो सोहराई खोबर आर्ट और तेलिया रुमाल, इन दोनों को जीआई टैग दिया गया है। दोस्तों आपको बता दें, सोहराई खोबर आर्ट ये झारखंड की पेंटिंग है और तेलिया रुमाल ये तेलंगाना का रुमाल है। तो आपको याद रखना है इन दोनों को जीआई टैग दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों मणिपुर के काले चावल को और गोरखपुर के टेराकोटा आर्ट को भी जीआई टैग दिया गया था और जम्मू कश्मीर की केसर को भी जीआई टैग दिया गया है। ये बात मैंने पिछले वीडियो में की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में लॉकडाउन के दौरान किस राज्य ने अपनी जनजातियों के लिए 44 करोड़ रुपए से अधिक रुपए दिए हैं? तो ये है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य के द्वारा जो प्रदेश में जनजातियां हैं उनके लिए 44 करोड़ रुपए से भी ज्यादा की राशि ट्रांसफर की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गिनीज बुक के अनुसार दुनिया का सबसे छोटा व्यक्ति किस देश का रहने वाला है? तो यह है कोलंबिया। यह व्यक्ति कोलंबिया का रहने वाला है। इसकी जो हाइट है वह दोस्तों बहत्तर दशमलव दस सेंटीमीटर है और इनका नाम एडवर्ड नीनो हार्डन हार्डन गेज है। तो आपको इनका नाम भी याद रखना है और इनकी हाइट है बहत्तर दशमलव दस और ये कोलंबिया के रहने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आईसीएमआर द्वारा बनी स्वदेशी एंटीबॉडी टेस्ट किट का नाम क्या है? तो आपको इसका नाम याद रखना है कवच एलाइजा। आईसीएमआर द्वारा बनी स्वदेशी एंटीबॉडी किट है। अब बात आई है आईसीएमआर की, तो आपको इसके बारे में बता दें दोस्तों, आईसीएमआर का full form Indian Council of Medical Research होता है। इसकी स्थापना 1911 में आईआरएफए के नाम से की गई थी, लेकिन उन्नीस सौ उनचास में इसका नाम बदलकर आईसीएमआर किया गया है, यानी Indian Council of Medical Research. इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और जो डायरेक्टर जनरल हैं वह डॉक्टर बलराम भार्गव हैं। तो आपको आईसीएमआर के बारे में याद रखना है और इसने जो स्वदेशी एंटीबॉडी टेस्ट किट बनाई है उसका नाम रखा है कवच एलाइजा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 20 लाख करोड़ रुपए के पैकेज में से गरीबों के लिए सरकार ने कितने रुपए दिए हैं? तो यह है तीन दशमलव एक छह लाख करोड़ रुपए गरीबों के लिए सरकार के द्वारा दिए गए हैं 20 लाख करोड़ रुपए के पैकेज में से। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य ने जून तक प्रॉपर्टी खरीदी पर 5% की छूट दी है? तो यह है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य ने जून तक प्रॉपर्टी खरीदी पर छूट दी है। दोस्तों यह छूट सिर्फ जून के महीने तक ही दी गई है, यानी आप अगर जून के महीने तक प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो आपको 5% की छूट दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनाइटेड वी फाइट गाना किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो दोस्तों यह है आईसीसीआर के द्वारा यूनाइटेड वी फाइट गाना लॉन्च किया गया है। दोस्तों ये आईसीसीआर क्या है, आपको इसका फुल फॉर्म बता दें तो इसका फुल फॉर्म होता है Indian Council of Cultural Relation. ये इस आईसीसीआर का फुल फॉर्म होता है और इसके द्वारा गाना जो बनाया गया है वह यूनाइटेड वी फाइट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, डायमीर भाषा डैम का निर्माण पाकिस्तान और चीन के द्वारा किस नदी पर किया जा रहा है? तो इसका सही ऑप्शन है सिंधु या इंडस रिवर पर डायमीर भाषा डैम भारत सॉरी पाकिस्तान और चीन के द्वारा बनाया जा रहा है। दोस्तों आपको बता दें ये डैम पीओके में बनाया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू ई एफ की एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स में भारत का कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो भारत को चौहत्तरवां स्थान प्राप्त हुआ है डब्ल्यू ई एफ की एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स में। दोस्तों आपको बता दें 2018 में भारत का स्थान था छिहत्तरवां, दो स्थान हम ऊपर आए हैं और अब हमारी रैंक है चौहत्तरवीं। अब बात आई है डब्ल्यू ई एफ की, तो आपको इसके बारे में जरूर बता डब्ल्यू ई एफ का full form World Economic Forum होता है। इसकी स्थापना 1971 में की गई थी। हेडक्वार्टर कोलोग्नी स्विट्जरलैंड में है और चेयरमैन है क्लाउस श्वाब। तो इतना आपको आई डब्ल्यू ई एफ के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने नौवीं और ग्यारहवीं के विद्यार्थियों को सप्लीमेंट परीक्षाओं में जनरल प्रमोशन दिया है? तो यह है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य ने ग्यारहवीं और नौवीं की विद्यार्थियों को सप्लीमेंट परीक्षा में जनरल प्रमोशन दिया है। दोस्तों आपको बता दें, कोरोना संक्रमण बचाव का कारण लिखते हुए यह स्पष्ट मार्कशीट में लिखा जाएगा कि जो नौवीं और ग्यारहवीं के विद्यार्थियों को सप्लीमेंट परीक्षा में जनरल प्रमोशन मिला है वह कोरोना संकट के कारण मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एएसआई का महानिदेशक किसे बनाया गया है? तो ये हैं वी विद्यावती। वी विद्यावती को एएसआई का महानिदेशक बनाया गया है। दोस्तों बात आई है एएसआई की, तो आपको इसके बारे में भी कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें। एएसआई का full form archaeological survey of India होता है। दोस्तों आई थिंक ये विजिबल है आपको। इसकी स्थापना 1861 में अलेक्जेंडर कनिंघम द्वारा की गई थी। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और डायरेक्टर हाल ही में बनाई गई हैं वी विद्यावती। तो आपको इतना आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस कब मनाया जाता है? तो 15 मई को अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण किट का कौन सा राज्य 50% अनुदान देगा? तो यह है उत्तर प्रदेश राज्य व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण किट पर 50% का अनुदान देगा। बात आई उत्तर प्रदेश की, तो आपको मैप में उत्तर प्रदेश के बारे में बता दें। दोस्तों मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की स्थापना 24 जनवरी 1950 में की गई थी। राजधानी है लखनऊ। यहाँ की जो गवर्नर है वह है आनंदीबेन पटेल। मुख्यमंत्री है योगी आदित्यनाथ। राज्यसभा की कुल इकतीस सीटें हैं और लोकसभा की कुल 80 सीटें हैं, जो भारत में सबसे ज्यादा हैं। तो आपको इतना यूपी उत्तर प्रदेश के बारे में याद रखना है।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नाडा के अनुशासन ग्रुप में किसे शामिल किया गया है? तो ये है अखिल कुमार। अखिल कुमार को नाडा के अनुशासन ग्रुप में शामिल किया गया है। दोस्तों बात आई है नाडा की, तो आपको इसके बारे में बता दें, नाडा का full form national anti doping agency होता है। इसका जो मोटो है भावार्थ प्ले फेयर है। इसका गठन 24 नवंबर 2005 को किया गया था। नाडा का मुख्यालय नई दिल्ली में है और इसके अध्यक्ष खेल मंत्री होते हैं, यानी खेल मंत्रालय के अंतर्गत नाडा काम करता है। अब दोस्तों ये है भारत का नाडा। अगर वर्ल्ड की बात करें अगर, तो वर्ल्ड में है वाडा ग्रुप, जो, जो भी खिलाड़ी होते हैं डोपिंग के मामले में, जितने भी इम्पोर्टेंट खिलाड़ी पकड़े जाते हैं, डोपिंग करते हुए पकड़े जाते हैं, तो वर्ल्ड में होता है वाडा और भारत में है नाडा, जो खिलाड़ियों को डोपिंग से दूर रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मातृ समृद्धि योजना हाल ही में किस राज्य में लाई गई है? तो ये है पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल में मातृ समृद्धि योजना लाई गई है। दोस्तों आपको बता दें, इस योजना के अंतर्गत जो 50 एकड़ बंजर भूमि है पश्चिम बंगाल में, वह 6 जिलों में बांटी गई है और यहाँ पर बागवानी और मछली पालन किया जाएगा। अब बात आई है पश्चिम बंगाल की, तो आपको मैं इसके बारे में बता दें, पश्चिम बंगाल का मैप में आप देख पा रहे होंगे, ये है पश्चिम बंगाल यानी वेस्ट बंगाल। इसकी स्थापना 26 जनवरी 1950 में की गई थी। राजधानी है कोलकाता। जो यहाँ के गवर्नर हैं वह हैं जगदीप धनखड़ और मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी। लोकसभा की 42 सीटें हैं और राज्यसभा की कुल 16 सीटें हैं। तो आपको बता दें, एस्टेब्लिशमेंट 26 जनवरी 1950 में किया गया था। लोकसभा की 42 सीटें हैं और राज्यसभा की कुल 16 सीट हैं इन वेस्ट बंगाल। तो आपको इतना पश्चिम बंगाल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा साइक्लोन भारत से टकराया है? तो ये है अम्फान। अम्फान साइक्लोन भारत से टकराया है। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे इसकी स्पीड नहीं पूछी जाएगी, लेकिन इस साइक्लोन का नाम एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो इस साइक्लोन का नाम है अम्फान। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय डेंगू दिवस कब मनाया जाता है? तो 16 मई को राष्ट्रीय डेंगू दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व दूरसंचार और सूचना सोसाइटी दिवस कब मनाया जाता है? तो 17 मई को यह दिवस मनाया जाता है। दोस्तों आपको बता दें, इसकी शुरुआत उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी। यूएन ने इसकी शुरुआत 2005 में की थी, यानी दूरसंचार और सोसाइटी दिवस की शुरुआत तो उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी, लेकिन यूएन के द्वारा जब शुरुआत की गई तो यह 2005 में विश्व स्तरीय बनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट द्वारा शुरू की गई हेल्पलाइन नंबर क्या है? तो ये है 1881। ये सुप्रीम कोर्ट की हेल्पलाइन नंबर है। दोस्तों इसका उद्देश्य प्रतिवादियों और वकीलों को होने वाली असुविधा से बचाने के लिए की गई है।
नेक्स्ट बात करते हैं, हाल ही में मध्यप्रदेश के विख्यात संत दद्दा जी का निधन हुआ, ये किस जिले से संबंधित हैं? तो इसका सही ऑप्शन है कटनी जिले से। इनका संबंध मध्यप्रदेश के कटनी जिले से है। दोस्तों आपको बता दें ये क्वेश्चन इसलिए ऐड किया गया है क्योंकि इनका नाम Guinness book of world record में दर्ज है। सबसे ज्यादा शिवलिंग निर्माण का एक नहीं चार बार इनका नाम इस बुक में दर्ज किया गया है। अब बात आई है कटनी की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट और इसकी लोकेशन मैप में बता दें। तो दोस्तों आप देख पा रहे होंगे ये है कटनी जिला, जो मध्यप्रदेश का एक जिला है। आपको इसकी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भी लेकर आया हूँ, वो भी बता दें। तो पहले मैं आपको मौखिक बोलता था, लेकिन अब मैं इसको राइटिंग में लेकर आया हूँ ताकि आप खुद पढ़ें और यहाँ से कोई ना कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनता ही है। तो दोस्तों ये छोटे-छोटे जो इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं क्वेश्चन इन्हीं से बनता है। तो ये मैं आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में लेकर आया हूँ। तो पहला इंपॉर्टेंट फैक्ट है, चूना नगरी के नाम से कटनी को जाना जाता है। पहले इसे मुड़वारा के नाम से भी जाना जाता था। दोस्तों आपको बता दें मुड़वारा नाम की स्टेशन अभी भी कटनी में ही है। नेक्स्ट नेक्स्ट है, बिलहरी कॉफी प्रसिद्ध है, जिसका जिक्र अबुल फजल ने अपनी किताब आईने अकबरी में किया था। नेक्स्ट है झिंझरी, जो यहाँ पर दोस्तों चौदह विशाल मेंढक का आकार चूना पत्थर की चट्टानें हैं। विजय राघवगढ़ किला बहुत प्रसिद्ध है जो कटनी में स्थित है। भारत की पहली किन्नर महिला जो कमला जान थी, ये कटनी से ही महापौर रही हैं। तो आपको इतने फैक्ट इंपोर्टेंट हैं जो कटनी के बारे में, वो आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने फैसला लिया है कि कोरोना संकट में भारत के सभी निजी स्कूल सिर्फ ट्यूशन फीस ही लेंगे? तो ये है मध्यप्रदेश। मध्यप्रदेश राज्य के द्वारा यह फैसला लिया गया है कि राज्य के जितने भी निजी स्कूल हैं वो सिर्फ ट्यूशन फी ही लेंगे। इसके अलावा दोस्तों और भी कुछ इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट मध्यप्रदेश सरकार के द्वारा स्कूलों को की गई हैं, तो उनके बारे में मैं एक सेपरेट वीडियो आपको बनाने वाला हूं, जो हम बात करेंगे मई के करंट इवेंट के बारे में। तो ये वीडियो भी आप देखना ना भूलें, इसके कुछ दिन बाद ही ये वीडियो आ जाएगा। तो दोस्तों ये था हमारा वीडियो जिसमें हमने बात की है मध्यप्रदेश के 10 से 20 मई के बीच जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन बन सके उनके बारे में। दोस्तों अब बात आती है इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट की। तो आपको बता दें हमें एक टाइपिस्ट की जरूरत है। तो आप में से कोई अगर टाइपिस्ट है और मुझसे जुड़ना चाहता है तो वो हमें इस मेल आईडी पर रिज्यूम सेंड कर सकता है। इसके अलावा दोस्तों अगर अगर आप पढ़ाना चाहते हैं, हमसे जुड़ना चाहते हैं, तो भी आप हमें मेल कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों इस वीडियो को आप लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए। तो नमस्कार, हैव अ नाइस डे।